Friends, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे किस तरह से आप excel के अंदर डेटा एंट्री के लिए without technical knowledge, without VBA, without macro एक डेटा एंट्री फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, एक सैंपल आप लोगों के सामने है। सपोज मेरे को जीएसटी के इनवॉइसेज या अलग तरह के इनवॉइसेज या कोई डेटा मेरे पास आता है और वो मेरे को excel के अंदर एंट्री करनी होती है। एंट्री करते टाइम फ्रेंड्स सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है कि कई बार एंट्री करते टाइम हम लोग कुछ गलत मेरे से टाइप हो गया, कुछ मेरी उंगली कीबोर्ड पे गलत चल गई, मेरा माउस गलत चल गया, उसकी वजह से क्या होता है मेरा डेटा एग्जिस्टिंग जो होता है वो ओवरराइट हो जाता है, मिस्टेक हो जाती है, पता नहीं चलता। तो फ्रेंड्स उसका सबसे आसान तरीका है कि एक क्विकली हम एक फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक जरूर कीजिएगा। एंड फ्रेंड्स मेरे साथ excel पे वेबिनार ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं। फॉर्म क्रिएट करने के लिए फ्रेंड्स सिंपल आपको क्या करना है, फॉर्म को एक्टिवेट करना है। ऊपर आप क्विक एक्सेस टूल बार में उस फॉर्म को एक्टिवेट कर सकते हैं। कैसे करना है फ्रेंड्स, सिंपल आप फाइल के अंदर जाएंगे, फाइल के अंदर ऑप्शन आता है अपने पास ऑप्शंस, राइट। तो इस ऑप्शंस पे आपको क्लिक करना है और ऑप्शंस पे क्लिक करके फ्रेंड्स आपको सिंपल क्या करना है, यहां पर फ्रेंड्स आपको क्लिक करना है quick access tool bar. Quick access tool bar में फ्रेंड्स अपने पास जितने भी ऑप्शंस हैं वो नजर आ जाते हैं। यहां पर फ्रेंड्स आपको पॉपुलर कमांड दिखा रहा है अभी, पॉपुलर कमांड की जगह आप यहां पर क्लिक करके ऑल कमांड कर देंगे। आपने इसको ऑल कमांड किया तो फ्रेंड्स ये आपको जितनी भी अवेलेबल कमांड है सारी दिखा रहा है, अल्फाबेटिकली सॉर्टेड है। यहां पर फ्रेंड्स आप सर्च करेंगे फॉर्म, तो इसमें हम फ्रेंड्स फॉर्म सर्च कर लेते हैं एफ पे जाके। तो फ्रेंड्स ये मेरे पास आ जाता है फॉर्म। फॉर्म पे मैंने क्लिक किया और ऐड बटन पे क्लिक करना है मेरे को। मैंने ऐड पे क्लिक किया, यहां पर राइट हैंड साइड पे फ्रेंड्स फॉर्म का ऑप्शन आ गया और मेरे को इसको ओके करना है। जैसे ही फ्रेंड्स मैं ओके करूंगा आप देखेंगे ऊपर मेरे पास ये फॉर्म का ऑप्शन आ जाता है। अब सिंपल है फ्रेंड्स, बिल्कुल मेरे को अपने हेडिंग्स को सिलेक्ट करना है। जब भी मेरे को डेटा एंट्री करनी है अपने हेडिंग्स को सिलेक्ट करना है और इस फॉर्म पे क्लिक करना है। फॉर्म पे मैंने क्लिक किया और ओके किया तो आप देखेंगे फ्रेंड्स जो भी मेरे हेडिंग्स हैं वो यहां पर आपको सेम हेडिंग्स नजर आ रहे हैं। अब आपको डेटा एंट्री करने के लिए डायरेक्टली यहां पर एंट्री नहीं करनी है, इस फॉर्म में एंट्री करनी है, राइट। तो GST of supplier, name of supplier, मेरे केस में मैंने जीएसटी का एक सैंपल क्रिएट किया है, आपके केस में वो डेटा एंट्री कुछ भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स मैं एक यहां पर एंट्री आपको करके दिखा देता हूं। ये फ्रेंड्स मैंने यहां पर एंट्री किया और मेरे को सिंपल फ्रेंड्स या तो मैं न्यू पे क्लिक करूंगा या मैं एंटर करूंगा। न्यू पे क्लिक या एंटर एक ही बात है। जैसे ही फ्रेंड्स मैंने एंटर किया आप देखेंगे फ्रेंड्स यहां पर इसने डेटा एंट्री कर दिया। इस फॉर्म में जो भी मैंने डिटेल फिल किया वो यहां पर इसने ऐड कर दिया। मेरे को फ्रेंड्स और भी रिकॉर्ड डालना है, मैं यहां पर रिकॉर्ड डाल देता हूं। तो दो तीन रिकॉर्ड फ्रेंड्स मैं यहां पर आपको डाल के दिखा देता हूं। एंटर एंड डेटा ऐड हो गया।
एंड एंटर। तो फ्रेंड्स जैसे जैसे आप एंटर करते जाएंगे, डेटा डालेंगे, एंटर करेंगे, ये यहाँ पर डेटा आपका एंटर करता रहेगा, राइट फ्रेंड्स। यहाँ पर फ्रेंड्स अगर आपको और भी ऑप्शंस यूज करने हैं like previous, find previous, find next, तो ये क्या करेगा फ्रेंड्स, फाइंड प्रीवियस करेंगे तो ये प्रीवियस रिकॉर्ड है वो यहाँ पर आपको दिखा देगा, राइट। फाइंड नेक्स्ट करेंगे तो आपको नेक्स्ट रिकॉर्ड दिखा देगा, प्रीवियस चल रहा है, नेक्स्ट चल रहा है, राइट। और फ्रेंड्स आपको लगता है कोई भी डेटा मेरे को डिलीट करना है, आपको डायरेक्टली यहाँ जाके डिलीट करने की जरूरत नहीं है। सिंपली फ्रेंड्स जो रिकॉर्ड आपको यहाँ पर नजर आ रहा है इस फॉर्म के अंदर, आप इसको डिलीट करना चाहें तो सिंपल यहाँ पर डिलीट पे क्लिक करेंगे तो ये रिकॉर्ड डिलीट भी हो जाएगा। जैसे मैं इसको डिलीट कर देता हूँ तो जीरो एट जो लास्ट रिकॉर्ड है, मैं काम करता हूँ प्रीवियस, राइट, जीरो सेवन जो रो नंबर थ्री में है, राइट, इस रिकॉर्ड को मैं डिलीट करूंगा। आप देखेंगे मैंने इसको डिलीट पे क्लिक किया और ओके किया तो फ्रेंड्स बीच में जो third number, right, second number का जो मेरा रिकॉर्ड था वो यहां से डिलीट हो जाता है। तो फ्रेंड्स पूरा कंट्रोल आप इस फॉर्म से कर सकते हैं, डेटा एंट्री काफी आसान हो जाती है, गलती के चांसेस खत्म हो जाते हैं, राइट फ्रेंड्स। तो इसको प्लीज ट्राई जरूर कीजिएगा। एंड फ्रेंड्स वीडियो अगर पसंद आया हो एंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक जरूर कीजिएगा। एंड फ्रेंड्स मेरे साथ excel पे वेबिनार ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं।